सो, इस टॉपिक के अंदर हमने प्रीवियस टॉपिक में डोर्स और विंडोज़ को प्लेस कर लिया है। तो अब वेरी नेक्स्ट जो हमारा मेन टास्क है डेफिनेटली वो है कि टेक्सटिंग। टेक्स्ट की इंपॉर्टेंस के ऊपर हम ऑलरेडी बड़ी डिबेट कर चुके हैं कि बेसिकली टेक्स्ट ही हमारी जो है रीडेबिलिटी को, इंटरप्रिटेशन को बढ़ा रहा होता है। अब विदाउट टेक्स्ट अगर यही जो हमने ड्राइंग बनाई है आप किसी को कन्वे करें तो चलें कोई टेक्निकल बंदा जो थोड़ा सा नो हाउ जिसको इस फील्ड का नॉलेज है वो तो शायद फिर भी समझ आए कि ये चलें बेडरूम हो सकता है, ये एक ड्राइंग रूम हो सकती है, ये लिविंग रूम रूम है, ये टीवी लाउंज एटसेट्रा। बट लेकिन कोई ऐसा बंदा जिस जो नॉन टेक्निकल है, जो जिसको हम ले मैन नॉर्मली अप्रोच में कह रहे होते हैं, so he can not understand the drawings. उसको तो पता ही नहीं है कि ये ड्राइंग के अंदर क्या है, आ, कौन सा बेडरूम है, कौन सा बाथरूम है। पैशियो का कॉन्सेप्ट हमने दिया, पैशियो को we may confuse this one with with a room as well. अब अगर नॉर्मली देखें तो कमरे ही लग रहा है। तो टेक्स्ट जो है इंतहाई इंपॉर्टेंट कमांड है। इस इन सारे लिहाज से टेक्स्ट की जो है वो इंपॉर्टेंस सामने आती है कि कितनी इंपॉर्टेंट कमांड है ये और क्यों हम इसको यूज़ करते हैं। सो टेक्स्ट ऐड करेंगे हम। अब अगेन जब हम मेजर करते हैं रूम साइज़ डी आई की कमांड हम लगा लगा के, तो मैंने आसानी के लिए जो है और टाइम सेव करने के लिए ऑलरेडी मेजर्स कर लिए हैं डायमेंशंस रूम के विद इन। अब हो सकता है उसमें कोई थोड़ा बहुत डिफरेंस भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने लिखी है और आपने अगर बनाया है तो आप वहाँ पे जो है वो बैठे हो, अच्छा जी वो सर ने तो ये वाले कुछ इंचेस बताए थे, अब यहाँ इंचेस ज़्यादा ज़्यादा आ रहे हैं, तो कम ज़्यादा हो सकते हैं। कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं है कि एग्जैक्टली एज इट इज़ आपने उसको फॉलो करना है। सो, मैंने ऑलरेडी टेक्स्ट की डायमेंशंस लिख ली हैं, तो वेरी क्विकली जो है मैं टेक्स्ट हाइट को फिक्स करके जो रीजनेबल अप्रोप्रिएट टेक्स्ट हाइट नज़र आ रही होगी और उसी को जो है हम क्विकली चेंज कर लेंगे। नंबर वन। नंबर टू, हम वेरी क्विकली जो है वो डायमेंशंस ऑलरेडी भी हमने लगाई हुई हैं, लेकिन वहाँ यहाँ पे बहुत क्विक वे में दोबारा मैं आपको, ताकि वो एक किस्म की आपकी रेपुटेशन भी हो जाएगी उस टॉपिक के साथ और आपकी ताकि थोड़ी सी नॉलेज जो है वो वो और आपका बढ़ जाए। सो, इन दो टॉपिक्स को जो है, इन दो चीज़ों को जो है हम इन कवर करते हैं इस टॉपिक के अंदर। सो बढ़ते हैं ड्राइंग की तरफ ताकि हम अपने जो हाउस प्लान है जो हम बना रहे हैं इसको हम कोई क्विकली जो है वो कंप्लीशन की तरफ लेकर जाएँ। सो ये हमारे पास प्लान है जिसको अभी हमने कंप्लीट किया है अपने प्रीवियस जो टॉपिक था उसके अंदर। सो हम एल ए करके एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी हो टेक्स्ट के नाम से। और अगर if if we want to change the colour we can देख लेते हैं अगर हमारे पास कुछ रीज़नेबल और अप्रोप्रिएट और कलर थोड़ा सा डिफरेंट चलें ये वाला जो है वो कलर सरसब्ज़ जो है वो Pakistan के ही कॉन्टेक्स्ट में हम इसको ले लेते हैं और टेक्स्ट को जो है हम यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। अब जब भी हमने टेक्स्ट लिखना स्टार्ट करना है डेफिनेटली तो उसके लिए आपको पहले भी बताया था कि हमने डी आई की कमांड लाजमी, और जब हमने बताते हैं कि ये कमरा दस बाय बारह है, बारह बाय चौदह है, एक चीज़ तो ये इंश्योर्ड है कि पहले एक्स की वैल्यू जो है वो आपके सामने आती है नंबर वन, और नंबर टू जो है वो क्या है हमारी वाई की आएगी, तो हम डी आई की कमांड को ऑपरेट करते रहेंगे साथ साथ ताकि हमारे लिए आसानी हो। अब फ़िलहाल जो है फॉर द टाइम बीइंग मैंने ये खुद मेजर कर ली की हुई हैं, तो मैं डायरेक्टली पुट करता जाऊंगा, बट डेफिनेटली जब आप कोई भी काम कर रहे होंगे तो आपने उन डायमेंशंस को जो है वो अकॉर्डिंगली एडजस्ट करना है, बताना है। सो हम यहाँ पे जो है टेक्स्ट लिख लेते हैं, एक को टेक्स्ट रीज़नेबल लिख लेते हैं ताकि, और इसमें हम इसकी हाइट को जो है वो इंश्योर कर लेंगे। ये हमारे पास यहाँ से भी ऑप्शन मौजूद है। सो ये हमारे पास एक टेक्स्ट है और सपोज़ हम इसको जो है वो बेडरूम, इसको जो है हम, ये हमारे पास ऑप्शन मौजूद है और इसको हम यहाँ से ड्रैग करके थोड़ा सा बड़ा कर सकते हैं। सो ये अ, अभी जो है इट सीम्स कि थोड़ा सा ये बड़ा टेक्स्ट है with respect to our drawing. So फ़िलहाल जो है ये फोर फीट पे है। So why not to make it one feet, ज़रा वन फीट पे ओके करके देख लेते हैं हम। I guess this is reasonable, या अगर हम चाहें तो चलें थोड़ा सा सेलेक्ट करके स्लाइटली uh, जो है वो इसको हम वन पॉइंट फाइव फीट पे करके देख लेते हैं। So now this seems bit fine, मेरे ख्याल में हमारा ये ओके भी है। और इसको जो है हम एम एंटर करके थोड़ा सा पीछे मूव कर लेते हैं, यहाँ तक रख लेते हैं, इसी पे क्लिक करके और हम एंटर कर लेते हैं और साथ हम डायमेंशंस लिख लेते हैं ताकि हमारे लिए फिर अगली डायमेंशंस को आसानी हो। सो ये मैंने ऑलरेडी मेजर की हैं, सो दैट इज़ सिक्सटीन फीट और जो है वो क्रॉस हम यहाँ पे डालेंगे। डेफिनेटली जो हम, हम इसको बाय का साइन है सिक्सटीन, ये हमारा एक्स एक्सिस जो है वो, और अगर हम कैप्स लॉक ऑन करके करें तो ये हमारे पास एक्स एक्सिस और वाई जो है दैट इज़ सिक्सटीन फीट और डैश, क्योंकि इंचेस जब होंगे तो डैश आएगा। सो सेवन जो है एंड वन एंड हाफ जो है वो इंचेस है। सो ये हमारे पास हमारे बेडरूम की जो है वो एक डायमेंशन है। अब मेरे ख्याल में इसको वन ही रहने देते हैं क्योंकि अगर ये छोटे जब कमरों में जाएगा तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ट्रबल क्रिएट कर सकता है। और एम की कमांड लगा के हम थोड़ा सा इसको जो है वो सेंट्रलिटी। अब हम आ, करते क्या हैं आ, कि जो है हम seo हमारे पास, क्योंकि हमने कमांड ऑलरेडी लगाई हुई है कॉपी विद बेस पॉइंट, तो हम यहाँ पे seo की कमांड लगा के ये मुख्तलिफ़ जगहों पे जो है वो पेस्ट कर लेते हैं ताकि आसानी हो जाएगी हमारे लिए जो है वो। और यहाँ पे हम थोड़ा सा देखेंगे कि शायद अगर हमें कुछ कम ज़्यादा इस टेक्स्ट को करना पड़े तो हम कर सकेंगे। और ये हमारे पास है और ये जो है वो यहाँ पे भी और डेफिनेटली यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी हम विल सी कि अगर हमने, और ये हमारी रियर स्पेस भी है, तो ये हमने जो है वो वी हैव इंश्योर्ड कि हमारे पास जो है वो जो हमारा लिविंग रूम है और हमारे पास हमारे मल्टीपल जो ऑप्शंस हैं वो मौजूद हैं। So all we need to do is start करते हैं एडिट करना। सो यहाँ से आ जाते हैं हम, बैक से स्टार्ट कर लेते हैं और ये हमारे पास जो है दिस इज़ आवर रियर जो है वो स्पेस है और इसको बैक स्पेस भी कहते हैं। एंटर कर देते हैं हम ताकि नीचे आ जाएं। सो ये थ्री का वर्ड हम यहाँ से, सो रियर स्पेस जो है ये हमारी सेवन फीट जो है वो वाइड है। ये हम डिपेंड करता है इसको, there are multiple methods. So seven feet wide, तो ये हमारा, और अगर हम चाहें तो इफ़ इफ़ वी वांट तो we can even cut and control V, इसको स्ट्रेट भी लिख सकते हैं। ये नॉर्मली स्ट्रेट भी लिखी हुई होती है, इस तरह भी इसको हम शो करते हैं। इधर आ जाते हैं तो ये हमारे पास हमारा बाथ है और इसका जो साइज़ है वो हमने, ये हमारे पास बी चलें बड़ा और कैप्स लॉक हम ऑन कर लेते हैं। So size of this one is six by seven. अगर आपको याद हो, आप प्रीवियस भी जाएँ तो आपको ने जब हमने ये लगाया था, so that is six feet by seven feet. तो ये जो है हमारे पास सेवन ये इंचेस लिखा गया है, तो ये सिक्स बाई सेवन। अगर हम चाहें तो आ, हम जो है वो if we want to make it, तो हम इसको जो है वो six feet dash zero inch भी लिख सकते हैं, सेवन फीट डैश ज़ीरो इंच भी, बट क्योंकि इंचेस है ही नहीं, ये डायरेक्टली सिक्स बाई सेवन है। और एम करके थोड़ा सा सेंट्रलिटी हम ट्राई करते हैं क्योंकि हमारा शायद आर्थो हमने सारी सेटिंग्स में ऑन रखे हुए हैं, तो ये हमारे पास ये हो गया। अब हम आ जाते हैं बेडरूम की तरफ। ये हमारा बड़ा बेडरूम है तो इसको मास्टर बेडरूम भी कह सकते हैं क्योंकि सब ये इससे बड़ा है। सो इसका नाम हम स्लाइटली, क्योंकि ये हमारे पास बड़ा जो है हमारा बेडरूम है, so M A S T E R master bedroom हम इसको कह लेते हैं। और फिर हम रूम को भी definitely R double O M कर लेते हैं ताकि हमारा सिर्फ इनिशियल वर्ड जो है वो कैपिटल रहे। और इसको जो है हम डबल क्लिक करते हैं, इसको हम यहाँ से एंटर करते हैं और इसको हम देख लेते हैं, दैट इज़ ये छब्बीस feet, so this is twenty six feet dash four and half जो है वो इंचेस, ये इसका एक्स एक्सिस है और वाई जो है इसका दैट इज़ एटीन। सो इसमें हमें जो है वो एटीन की जो है वो ऑप्शन मौजूद है। सो ये हमारे पास हमारा मास्टर बेडरूम आ गया और इसके साथ जो है हमारे पास एसोसिएटेड ये बेडरूम हम ऑलरेडी कर चुके हैं। और अब हमारे पास ऑप्शन है ये वाले, इसको भी हम डेफिनेटली ये हमारा बाथरूम है तो इसको कैप्स लॉक ऑन करके बी ए टी एच और बाथरूम की जो है वो हम यहाँ पे R double O M bathroom कह देते हैं इसका और इसका साइज़ जो है दैट इज़ टेन फीट और साथ इसके है eight seven and half so eight seven and half already लिखा हुआ है। तो ये हमारे पास है, ये हमारा ड्रेस है तो इसको भी we can even change this one dress और this is seven by ten so seven और ये जो है ये सारा हो जाएगा डिलीट और this is ten so this is how ये हमारे पास हमारा ड्रेस नीचे आ जाते हैं क्विकली ये हमारे पास किचन है। तो किचन जो है वो हम इंश्योर कर लेते हैं कि के I T C H E इसका हमने कैप्स लॉक ऑन किया हुआ था। सो ये हमारे पास किचन है तो इसको जो है हम देखें तो दिस इज़ सिक्सटीन फीट और ये हमारे पास है sixteen feet okay this is fine and twenty ten and half तो ये ट्वेंटी फीट है, क्योंकि स्पेसेस हम ऑलरेडी ज़िक्र कर रहे थे, काफ़ी बड़ी हैं हमारे पास तो हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं कि हम वेरिएट बड़ी बड़ी स्पेसेस दे सकते हैं। तो किचन भी हमारा दिस सीम्स फाइन सो ये हमारे पास जो है वो नीचे आ जाएँ तो हमारा पाउडर रूम है। सो इसको जो है हम यहाँ से इंश्योर कर लेते हैं। सो पाउडर जो है वो, ये पाउडर रूम आ गया हमारे पास और आर डबल ओ एम है तो इसको भी हम स्मॉलर उसमें लेके आ जाते हैं। सो ये हमारे पास पाउडर रूम आ गया। अब हम चाहें तो थोड़ा सा इस टेक्स्ट को जो है वो सिर्फ चलें पाउडर रूम न भी लिखें, ये भी this is conveying the message. तो पाउडर को हम पाउडर लिख लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी हो और this is seven by seven, so seven by seven, तो इसको भी हम सेवन कर लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए। और अब हम आखिर में बस मूव करते हुए आ रहे हैं। आ, ये आ गया हमारे पास, ये हमारे पास जो है वो टीवी लाउंज या लिविंग एरिया जिसे हम कहते हैं। चलें इसको हम टीवी लाउंज अगर कह रहे हैं तो कैप्स लॉक ऑन करके टीवी और एल बड़ा और U N G E lounge enter कर दें नीचे, क्योंकि नीचे आना चाहिए। ये है जी छब्बीस फीट और इसके साथ जो है ये डैश फोर एंड हाफ। अब ये फोर एंड हाफ को आपने इकतालीस नहीं समझ लेना, this is four and half यानी चार और उसके साथ हाफ। ये this is this is how you write जब आप डायमेंशंस को लिख रहे होते हैं। इसी तरह ये ट्वेंटी फीट है और साथ सेवन एंड हाफ, तो ये सेवन एंड हाफ ऑलरेडी लिखा हुआ है। सो ये टीवी लाउंज है। ये हमारे पास पैशियो है जिसको हमने कहा था कि ये ओपन टू स्काई होगा और ये आपका जो है वो डिज़ाइन के अंदर एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है पैशियो। इसको एंटर कर दें। This is sixteen seven and half.
sixteen dash seven and half और साथ इसके है eight feet, yes this is eight and three inches, eight feet and three inches. So three जो है इस तरह हम लिख लेते हैं। सो ये हमारे पास पेशियो का हो गया, इसको हम प्लेसमेंट थोड़ी सी बदला सकते हैं। ये हमारे पास आ जाए डाइनिंग जो हमने गेस्ट्स के लिए जो है वो इंश्योर की है ताकि प्राइवेसी भी इंश्योर हो जाए एज वेल एज उनका वर्क भी। तो इसको एंटर कर लेते हैं। तो डाइनिंग जो है that is eighteen nine and by eight, so eighteen, this is eighteen feet साथ नाइन इंचेस हैं तो नाइन इंचेस और डैश हमारे पास जो है दैट इज़ एट और साथ ये, तो ये हमारे पास डाइनिंग है। अब नीचे हम आ जाते हैं तो ये हमारे पास ड्राइंग रूम है। सो ड्राइंग डी हम बड़ा कर लेते हैं और ये हमारे पास ड्राइंग रूम है and that is eighteen nine by seventeen. So eighteen again थोड़ा बहुत अगर इन केस कोई आपको डिफरेंस लगे जब आप इसको लिख रहे हो, तो आपने अगर कैलकुलेशन करके लिख रहे हैं और आपको लग रहा है तो कोई फ़र्क आप इधर डिफरेंस है तो हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ये बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा ही हो। और ये हमारे पास अगर हम कार पोर्च कर लें, यहाँ पे क्योंकि बड़ा घर है तो पॉसिबिलिटी इज़ देयर कि यहाँ पे ज़्यादा डेफिनेटली गाड़ियाँ आ सकती हैं, बड़ी गाड़ियाँ नॉर्मली आप देखते हैं बड़े घरों के अंदर आपको जो है वो so thirty one and half, so इसको विल मेक इट थर्टी और dash one and half inch और इधर जो है हमारे पास ten one and half, so ten feet one and dash one one and half, ये नहीं वन एंड हाफ है। So I hope we are done with texting, quickly मैंने नोट किए हैं। अब हम लास्ट में जो है वो ऐड कर लेते हैं डायमेंशनिंग, ताकि ये हमने टेक्सटिंग ऐड कर ली है और हम डायमेंशंस के ऊपर जो है वो वर्क कर लें। सो, हमने ऑलरेडी काम किया हुआ है, हमने दो चीज़ें यहाँ पे इंश्योर करनी है। हमने वर्क किया था डी, हमने तो ऑलरेडी काम किया है, और टेक्स्ट को हम थोड़ा सा इंश्योर कर लेते हैं कि टेक्स्ट में आएँ तो फॉर एग्जांपल हम इसको टेन इंचेस कर लेते हैं तो रीजनेबल है। लाइंस में हमने ऑलरेडी काम किया था तो, और ये अगर हम एक्स्ट्रा लाइन बाद में डिलीट भी करना चाहें तो हम कर सकते हैं। बहरहाल फॉर द टाइम बीइंग अगर हम इसको क्लोज़ करें और सबसे पहले हम डी एल आई डायमेंशन जिसको हमने कहा था लीनियर, और सपोज़ ये हमारे पास जो है वो लीनियर डायमेंशन अगर ये वाली है, और अब हम यहाँ से जो है वो मूव करना स्टार्ट करेंगे तो D C O dimension continue जिसकी हमने ऑलरेडी ऑप्शन देखी है, और हम जो है वो क्लिक करते जाते हैं। ये, ये डोर है तो ये इसका डिस्टेंस कितना है, देन ये वॉल है, सपोज़ ये वॉल है। अगर आपने यहाँ तक का डिस्टेंस भी बताना है तो यस वी कैन. सो ये डिपेंडिंग अपॉन द पर्पस कि आप कौन सा पर्पस सर्व कर रहे हैं, आ, कितनी डायमेंशन को आप दिखाना चाह रहे हैं। सो, और अगर आप चाहें तो मज़ीद अभी भी आप नोट करें तो टेक्स्ट साइज़ थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, तो हम we can even change this text size as well. So ये हमारे पास यहाँ तक आ गए, हम यहाँ तक आ गए, यहाँ तक, सपोज़ यहाँ तक, और अगर आप नोट करें तो यहाँ तक और ये, तो ये आ, हमारे पास जो है हमने मल्टीपल उसमें एस्पेक्ट्स में काम कर लिया है। ये सारी जो है अगर आप देखें साइड, अगेन अगर हम चाहें तो मॉडिफाई में जाके और टेक्स्ट को ज़रा स्लाइटली टेन को अगर हम let's make it seven, so थोड़ा सा जो है इसमें डेफिनेटली ये आप नोट करें तो अब थोड़ा सा और क्लैरिटी हो गई होगी। इसी तरह जब हमने इधर से मूव करना है तो सबसे पहले हमने दोबारा D L I dimension linear की कमांड जो है वो लगाएंगे, दैट इज़ सपोज ये है हमारे पास। सो अब हम डी सी ओ की कमांड के साथ जो है वो अगर हम चाहें तो ये वाली विंडो यहाँ तक है, फिर यहाँ तक है, फिर ये है, फिर ये है, फिर विंडो है। अब ये डिपेंड कर रहा होता है, मैं ऑलरेडी एक चीज़ मैंने क्लियर की थी कि नॉर्मली जो हाउस प्लान हम जमा करवाते हैं उसके अंदर इतनी ज़्यादा डिटेलिंग रिक्वायर्ड नहीं होती, वो जस्ट आपसे पूछना चाह रहे होते हैं मेन मेन जो आपके बाहर के एक्सटीरियर डायमेंशंस हैं। बट येस, जब आप साइट प्लान किसी इंजीनियर को दे रहे हैं जो आपके वर्क कर रहा है, जो आप जिसकी ड्राइंग्स जो आपकी बना रहा है, तो वहाँ पे जो है वो ये चीज़ें डिमांड करता है, रिक्वायर्ड होती हैं और आपने देनी भी होती हैं। चलें ये वाली साइड भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। चौथी side I leave up to you कि आप लोग ख़ुद जो है वो इसको एग्जीक्यूट करना, परफॉर्म करना आगे जाके, ताकि आपके लिए जो है वो आसानी हो। So this one as well, ये हमारे पास साइड है। इसी तरह हम यहाँ पे आ जाते हैं तो ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन है और ये है, ये वाली ऑप्शन है और ये ऑप्शन है हमारे पास, दिस वन एज वेल। अब यहाँ तक हम आ गए और इस तरफ नीचे आना है तो डेफिनेटली हमने लास्ट को भी हम यहाँ पे कंटिन्यू कर लेते हैं। सो डी एल आई की कमांड हमारे पास मौजूद है और ये यहाँ पे जो है वो और डी सी ओ की कमांड हम लगा के we can even make this one, this one, this one and this one, और ये डोर दरवाज़ा स्टार्ट हो रहा है, एंड हो रहा है यहाँ तक और यहाँ तक। सो दिस इज़ हाउ। अब ये लाइंस हैं, अगर आप समझते हैं कि ये लाइंस आप डिलीट करना चाह रहे हैं, आपको uh, थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, तो हम जो है वो डी एंटर डायमेंशन में दोबारा जाते हैं, मॉडिफाई में दोबारा जाते हैं, लाइंस में तो एक्स्ट्रा लाइन वन और टू डिलीट करनी है तो इसको डिलीट कर देते हैं, सेट करंट करके तो क्लोज़ करेंगे तो ये लाइंस जो हैं वो डिलीट हो चुकी हैं। सो इस तरह जो है हम डायमेंशंस को और अपनी जो है वो टेक्सटिंग को, इसको अगर हम चाहें तो इनको we can we can even place this dimension in a separate layer, एक और लेयर बनाकर, ताकि अगर कोई और हम ज़रा कलर से वेरिएट करना चाह रहे हैं। But this is how normally जो है हम टेक्सटिंग और अपनी जो डायमेंशनिंग है उसको पूरा करते हैं। सो इस टॉपिक के अंदर हमने आ, अपनी जो है वो डायमेंशनिंग और टेक्स्ट को जो है वो पूरा किया है।
क्विक वे में हमने काम किया है, टेक्स्ट ऑलरेडी आपने कमांड की हुई है। सिंपली जो है हमने एक टेक्स्ट अप्रोप्रिएट साइज़ जो है according to with relation to our drawing निकाल ली है, उसी को सिंपली हमने मूव किया है, copy with base point place किया है, चेंजेस किए हैं और मैंने ऑलरेडी ये नोट कर ली थी सारी। और जब भी एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, जब भी हम किसी रूम के साइज़ की बात करते हैं तो internal wall to internal wall का डिस्टेंस हम हमेशा नोट करते हैं, एक्सटर्नल टू एक्सटर्नल नहीं होता। इंटरनल वॉल के डिस्टेंसेज हमने निकाले हैं और क्विकली जो है हमने इस पर वर्क कंप्लीट किया है। होप कि इस प्लान के बनने के बाद, क्योंकि almost we are done with this plan, section elevation की तरफ हम जा नहीं रहे, तो आपने देखा होगा कि वेरी क्विकली हमने बहुत जल्दी में एक बहुत बड़े घर का प्लान जो है वो कंप्लीट किया है और शायद उससे एक्यूरेसी उस प्लान से भी ज़्यादा हो जो अब पहले हम कर चुके हैं। So I expect from your side as well कि आपकी भी एग्जैक्टली इंशाल्लाह ऐसी ही ग्रिप हो चुकी होगी, तो uh, बहुत आसान होगा आपके लिए भी आगे मूव करना और किसी भी तरह की डिज़ाइन को कंप्लीट करना।